नमस्कार, मैं Satyendra Kumar government ITI college में टीचर हूं और आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ITI 360 degrees में। आप सभी छात्रों में से बहुत सारे छात्र हैं जिनका आईटीआई जो है वो कंप्लीट हो चुका है, अब उनको जो है आगे नहीं पता है कि क्या करना चाहिए। ऐसे में मैं गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज में टीचर हूं, आप सभी का शुरुआत से ही मैं आप सभी को जो है मार्गदर्शन या फिर आप लोगों को गाइड करता आ रहा हूं, आगे भी मैं आपको गाइड करता आ रहा हूँ, करूँगा। तो आईटीआई के बाद आप लोग क्या कर सकते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को क्लियर करूँगा। तीन चीज़ों पे आप लोग फोकस कर सकते हैं, तीन रास्ते जो है वो चुन सकते हैं। तीनों रास्ते मैं आपको बताऊंगा, तीनों रास्ते चुनने से उसका क्या लाभ होगा और कैसे कैसे आप लोग जो है आगे रास्ते पे जाएंगे तो क्या क्या चीज़ें आप लोग जो है कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें आप लोग जो है करेंगे तो उसका क्या फ़ायदा होगा, वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में आपको क्लियर करूँगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी छात्रों से निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस नहीं किया तो प्रेस कर लें। तो सबसे पहले हम बात करें, अगर आप आईटीआई कंप्लीट कर लिए हैं, अगर आप पहला ऑप्शन जो रहता है वो सभी छात्रों के मन में जो रहता है वो रहता है जॉब। तो आप लोग अगर जॉब करना चाहते हैं तो दो प्रकार की जॉब आप लोग कर सकते हैं। पहला है आप लोग प्राइवेट कंपनी में जॉब कर सकते हैं और दूसरा जो है वो गवर्नमेंट जो है कंपनी में कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट के लिए वैकेंसी आती रहती है, जैसे कि अभी वर्तमान में डीआरडीओ की वैकेंसी आई है और और भी आप लोगों का आईओसीएल की वैकेंसी आई है, ऐसी और भी वैकेंसी आती रहती हैं भेल में, सेल में, तो गेल में, इनमें वैकेंसी आती रहती हैं। तो गवर्नमेंट में वैकेंसी के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और साथ में आपको उसकी कंपटीशन की तैयारी भी करनी पड़ेगी। तो पहला आप आईटीआई के बाद जॉब कर सकते हैं, जिसमें पहला है गवर्नमेंट जॉब, जिसमें आप लोग जो है फॉर्म आता है, फॉर्म भर सकते हैं, उसकी तैयारी कर सकते हैं, पूरा जो है प्रोसीजर फॉलो करके अपनी गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं। दूसरा है प्राइवेट जॉब, जिसके लिए प्रत्येक आईटीआई में रोज़गार मेला लगता रहता है। आपके आईटीआई में नहीं लगता है तो आपके निकटतम जो आईटीआई होगा दूसरे डिस्ट्रिक्ट में या फिर बड़े डिस्ट्रिक्ट में, जैसे लखनऊ, इलाहाबाद हो गया है, तो हर जगह जो है apprenticeship मेला लगा लगता रहता है या फिर रोज़गार मेला लगा रहता है, तो आप लोग वहाँ से प्राइवेट जॉब भी ले सकते हैं। हो सकता है कि आपके खुद के ही आईटीआई में जो है कंपनी आती हो तो वहाँ से भी आप प्राइवेट जॉब ले सकते हैं। तो प्राइवेट जॉब तो आप एट द पॉइंट ही तुरंत ही स्टार्ट कर सकते हैं और प्राइवेट जॉब अगर आप स्टार्ट कर देंगे और साथ में आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी भी करते रहेंगे तो ये भी हो सकता है। तो आईटीआई करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन जो है वो जॉब है, जिसमें प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों जॉब है। गवर्नमेंट जॉब के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, फॉर्म निकलेगा, तैयारी करेंगे और उसका जो भी प्रोसेस होता है उसको फॉलो करेंगे। और दूसरा है प्राइवेट जॉब, जो कि आप अपने आईटीआई में ही कैंपस प्लेसमेंट के लिए कंपनियां आते रहती हैं, आराम से वहां पर जा सकते हैं और वहां पर आप लोग नौकरी कर सकते हैं। तो पहला ऑप्शन है नौकरी आईटीआई करने के बाद। दूसरा ऑप्शन की बात करें तो दूसरा ऑप्शन जो है वो अप्रेंटिस है। अप्रेंटिस भी एक टाइप की जो है नौकरी है जिसमें आपके दो फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा होता है आपको सिखाया जाता है, जैसे कि आप बहुत सारी चीज़ें जो हैं किताब में पढ़ते हैं और आईटीआई में उनका प्रैक्टिकल भी करते हैं, पर आईटीआई में हो सकता है आपकी कंप्लीट मशीनरी ना हो या फिर टीचर के अभाव में, सामान के अभाव में आपको आधी चीज़ें सीखने को ना मिली हो। तो आप जब अप्रेंटिस के लिए किसी कंपनी में जाते हैं तो उस कंपनी में आपको जो है वहाँ पर कौन सी अपडेटेड मशीन्स हैं और कौन सी टेक्नोलॉजी अभी चल रही है उस पर ही आपको जो है पूरा सिखाया जाता है। तो आप लोग जो है अप्रेंटिस में आपको सीखने को भी मिलता है, ट्रेनिंग भी आपकी होती है और दूसरा आपका जो है अप्रेंटिसशिप के दो फ़ायदे हैं। पहला आपका जो अप्रेंटिसशिप का फ़ायदा है वो आपकी ट्रेनिंग है, जिससे आपकी जो है स्किल मजबूत होगी और साथ में आपको जो है स्टाइपेंड भी मिलता है। तो स्टाइपेंड जो मिलता है वो लगभग आपका सात हज़ार से लेके आठ हज़ार तक मिलता है। तो आपका ऐसे में आपको सीखने को भी मिल जाता है और साथ में आपको जो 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 है आ, पैसा भी कुछ आपको मिलता है वहाँ पर, ताकि आपका जो खाना खर्चा है वो निकलता रहे। अप्रेंटिस के ऊपर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बताएंगे सर अप्रेंटिस जो है वो उसका क्या फ़ायदा होता है आगे, एक क्योंकि अप्रेंटिस जो है वो एक साल की होती है, उसके बाद कंपनी वहाँ से हटा देती है, तो हमें क्या फ़ायदा होता है उस एक साल का और अप्रेंटिस हमें क्यों करनी चाहिए, क्यों नहीं करनी चाहिए, इस पे ज़रा थोड़ा सा बताइए। तो आप लोग अलग से कमेंट करेंगे सर अप्रेंटिस के बारे में पूरी जानकारी दीजिए कि अप्रेंटिस से आगे क्या फ़ायदा होता है, तो वो आप अगर कमेंट करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अप्रेंटिस के भी जो है वो बहुत फ़ायदे होते हैं और वो जेन्युइन फ़ायदे जो हैं वो कोई आपको नहीं बताएगा, वो मैं आपको बताऊंगा। आप लोग कमेंट कर दीजिए, सेपरेट वीडियो बना, बना दूंगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। तो आईटीआई के बाद जो दूसरी चीज़ है वो अप्रेंटिस हो गई। पहली चीज़ जो है वो जॉब कर सकते हैं, तो ये दो चीज़ें हो गई। अब तीसरी चीज़ पे हम फोकस करते हैं। अप्रेंटिस आईटीआई के बाद जो तीसरी चीज़ होती है वो होता है उच्च कोर्स, जिसमें आप जो है वो सीआईटीएस कर सकते हैं, या फिर आप लोग जो है आगे अगर आईटीआई के बाद diploma करना चाहते हैं तो diploma कर सकते हैं, जिसमें आपको डायरेक्ट जो है सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाता है diploma के, तो एक साल आपका कम हो जाता है। तो diploma तो सबको पता होगा, डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन ले लेंगे, diploma आपका जो है कंप्लीट हो जाएगा, तो आईटीआई के बाद आपको diploma की एक साल बच जाएगी। अब सीआईटीएस क्या होता है, सीआईटीएस क्या होता है और सीआईटीएस के क्या बेनिफिट होते हैं। देखिए सीआईटीएस मतलब होता है जो आप जैसे कि ऐसे समझिए, जैसे बेसिक शिक्षा होता है, जो प्राइमरी में टीचर बनते हैं उनके लिए क्या ज़रूरी होता है, या तो बीएड, वो लोग बीडी बीएड करें या फिर बीटीसी करें। तो ऐसे ही आईटीआई में जो है टीचर बनने के लिए गवर्नमेंट आईटीआई में या फिर प्राइवेट आईटीआई में टीचर बनने के लिए आपको सीआईटीएस करना ज़रूरी होता है। तो एक साल का सीआईटीएस होता है, तो आप लोग चाहें तो इसको सीआईटीएस भी कर सकते हैं, जिसका फॉर्म आता है, एंट्रेंस एग्जाम होता है और उसके बाद सीआईटीएस में आप लोग कर सकते हैं। तो तीन ऑप्शन मैंने आपको बता दिए कौन कौन से ऑप्शन है। सबसे पहला जॉब का ऑप्शन है, जॉब आप लोग कर सकते हैं प्राइवेट सरकारी। दूसरा apprenticeship का ऑप्शन है और तीसरा जो है वो सीआईटीएस या फिर diploma, जिसको आगे आगे अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो CITS या फिर diploma कर सकते हैं। और CITS के बारे में अगर आप अलग से पूरा कुछ जानना चाहते हैं, सर बताइए CITS का क्या फ़ायदा होता है, कौन से छात्र CITS कर सकते हैं, कौन से छात्र नहीं कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें अगर आप CITS के बारे में फुल डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैं आपको जो है अलग से बता दूंगा। तो अगर आप अप्रेंटिस और CITS के बारे में फुल डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। फ़िलहाल ITI के बाद जो है ये तीन चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। अब बाकी अगर किसी के पास जो है थोड़ा सा उसके पास जो है आर्थिक रूप से मजबूत है तो वो अपना व्यवसाय भी खोल सकता है। व्यवसाय का मतलब जैसे कि अगर कोई वेल्डर से किया हुआ है तो वेल्डर की दुकान खोल सकता है। अगर कोई वेल्डर से जो है RAC से किया हुआ है तो RAC की रिपेयरिंग की दुकान खोल सकता है। अगर कोई इलेक्ट्रीशियन से खोल जो है किया हुआ है तो इलेक्ट्रीशियन की दुकान खोल सकता है। तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा पूंजी चाहिए, तो जो है अगर आपके पास है तो आप जो है अपना व्यवसाय भी खोल सकते हैं। तो इस वाले ऑप्शन को ज़्यादा लोग नहीं चयन करते हैं, इसलिए मैंने आपको नहीं बताया है, पर ये भी ऑप्शन आपके जो है कहीं ना कहीं दिमाग में रहना चाहिए। तो जो भी वेल्डर का है छात्र, अगर वो जो है आर्थिक रूप से मजबूत है तो अपनी वेल्डिंग की वर्कशॉप खोल सकता है। फिटर का है तो फिटर की अपनी वर्कशॉप खोल सकता है। इलेक्ट्रीशियन का है तो इलेक्ट्रीशियन दुकान खोल सकता है। RAC का है तो RAC की अपनी एक रिपेयरिंग की शॉप खोल सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो है अपने ट्रेड से संबंधित वो लोग चला सकते हैं। तो आशा करते हैं जो आप लोगों के ITI के बाद आपको क्या-क्या कर सकते हैं, इस पे अब आप लोगों का जो है वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई हो गया होगा। और आप लोग अगर अप्रेंटिसशिप के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं कमेंट करिए अप्रेंटिसशिप के बारे में बताने के लिए। और अगर आप CITS के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप लोग CITS के बारे में कमेंट करिए, तो मैं दोनों के बारे में अलग-अलग वीडियो बना दूंगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएँ। आशा करते हैं कि इस वीडियो में जो भी मैंने आपको बताया इस पर आप लोग अमल करेंगे और अपने जो है भविष्य में अपने जो है इसमें अमल करते हुए आगे अपने जो है कैरियर को बढ़ाएंगे। और मैं यही चाहता हूँ कि सभी छात्र जो ITI किए हैं आगे भी बहुत जो है सफल हों। और सभी छात्रों को बहुत बहुत बधाई, आप लोगों ने बहुत अच्छा ITI में किया, ऐसे ही जीवन में अपनी तरक्की करते रहें। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।